आज का हमारा topic Euclid division अल्गोरित्म है और अगर आपने मेरे चनल सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कीजिए चलिए सुलू करते हैं युक लिज्ट डीवीपिम लॉट हम युक लिज्ट का अपलिकेशन किया है तो उसका application से GCD find out करना, GCD यानि greatest common divisor और दूसरा नामे GCF, greatest common factor और तीसरा नामे HCF, HCF का मतलब क्या होता है, highest common factor, तो तीनों का meaning same है, तो आपको कोई भी दो नंबर है, उसका अगर GCD find out करना है, या HCF find out करना है, तो आपको यहाँ पर Euclid division algorithm का use होता है, तो वो किस तरह से आप use करना है, 12 और 13 का GCD find out करना है, तो यहाँ पर आपको क्या करना है, जो greater number है, उसको आप dividend लेना है, यानि 30 greater है, तो 30 dividend और 12 है वो divisor, यानि 30 divided 12, ओके, 30 divided 12, फिर से मैं बता हूँ, 30 divided 12 करना है, 12 to the 24, तो यहाँ पर remainder क्या आएगी, remainder 6 आएगी, ओके, तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पर question 2 आया, और remainder 6 आई है, अभी आपको क्या करना है, जो divisor है, वो next time dividend बन जाता है, यानि उसको 12 को अंदर रखना है, और जो remainder है, वो divisor बन जाता है, तो 6 को बार रखना है, अभी 6 to the 12, तो remainder क्या आएगी, 12 minus 12 means 0, तो remainder यहाँ पर 0 आती है, तब देख सकते हैं यहाँ पर remainder 0 आई, अभी जब remainder 0 आजाती है, तब जो भी divisor है, यहाँ पर 6 divisor है, तो वो 6 है न, वो GCD है, तो आपको remainder 0 तक जाना है, इसी भी तरह से आपको remainder 0 तक जाना है, इसी प्रकार, दूसरा example है, 123 और 36, ओके, तो 123 और 36 उसमें 123 बड़ा नंबर है, तो वो dividend बनेगा, और 36 divisor, तो यहाँ पर हम 123 और 36 करेंगे, तो आपको यहाँ पर कोशंट में 3 आएगा, और remainder 15 आएगा, अभी आपको remainder देखना है, और diviser देखना है, तो diviser 36 है, वो dividend बन जाता है, और remainder है, वो diviser बन जाता है, यानि 36 divide 15 करना है, तो आपको 36 divide 15 करना है, तो आपको यहाँ पर question 2 आएगा, और remainder 6 आएगे, बात में आपको यहाँ पर 15 है, वो यहाँ पर आ जाएगा, यह 15 क्या बन गया, dividend बन गया, diviser में से dividend बनता है, और remainder में से diviser बनता है, त तो यहां पर six divisor है अब देख सकते हो अब फिफ्टेंड डिवाइड सिक्स करोगे तो कोशन टू आएगा और रिमेंडर थ्री आएगी रिमेंडर क्या बन जाएगा डिवाइजर और डिवाइजर क्या बन जाता है डिवीडन तो six six DOM three करो तो यहां पर क्या आएगा कोशन टू रएगा और रिमेंडर जीरो आ गई जब रिमेंडर जीरो आ जाती है तब शका आपको क्या देखना है डिवा देखना है रotal तो डिवाइजर तो इस तरह से आपको GCD find out करना है अभी यहाँ पर आपको एक algorithm मिला algorithm क्या मिला कि devisor है वो dividend बनता है और remainder है वो devisor बन जाता है तो इस step का algorithm हमको मिलता है तो आप यहाँ पर देख सकते हो यहाँ पर step है कि Euclid division algorithm पहले आपको यह देखना है कि कौन सा बड़ा है कौन सा बड़ा नंबर है जो बड़ा नंबर है वो उसको dividend रखना है चोटा नंबर को devisor रखना है तो आपको यहाँ पर सपोस्कि C है वो बड़ा नंबर है दी चोटा नंबर है c greater than d तो यहाँ पे c क्या बनेगा तो c है वो dividend और d diviser तो यहाँ पे according to remainder theorem dividend equal to क्या होगा dividend equal to diviser into quotient plus remainder आपको मालों में कि जब हम dividend जो होता है उसको diviser divide करते है तो उपर जो मिलता है quotient मिलता है नीचे जो मिलता है वो remainder मिलता है तो आपको अगर तो आप diviser और quotient का multiplication कर दो और remainder उसमें add कर दो तो आपको dividend मिल जाएगा ओके वो तो आपको सबको मालूम है एक example लेगे बताऊँ 24 है sorry 25 लेता है और 8 से divide करते हैं 25 dividend 8 diviser तो यहाँ पे 8 3 is a 24 तो यहाँ पे remainder के आएगी 1 remainder आएगी 25 equal to के आएगा तो 25 equal to के आएगा तो कि यहाँ पे diviser into quotient याणी 8 into 3 तो 8 3 is a 24 plus remainder याणी plus 1 तो 25 आगया तो यहाँ से आपको क्या पता चला कि dividend equal to diviser into quotient plus remainder तो according to remainder theorem यह हमको मिला है अभी आपको बताऊं कि remainder जो है वो diviser से छोटी होती है क्यों क्योंकि अगर diviser से बड़ी हो remainder तो क्या हो जाता है division हो जाता है okay diviser के equal to होती है remainder तो diviser हो जाता है इसलिए remainder diviser से छोटी होती है और remainder 0 पी हो सकती है remainder 0 क्यों होगी जब completely divisible होगा तब remainder 0 हो जाएगी जब diviser dividend को completely divide कर देगा तो आपको remainder क्या मिलेगी 0 remainder मिलेगी तो remainder 0 भी हो सकती है अभी आपको क्या करना है remainder 0 जब तक नहीं आए तब तब आपको यह algorithm लगाना है जब remainder 0 आ जाती है तब आपको उसका diviser देखना है तो D is that hcf of C and D अगर remainder 0 आ जाती है तो C और D का hcf क्या होगा जब remainder 0 आए तब जो diviser मिला वो उसका hcf होगा अधरवाई अगर remainder 0 नहीं आती तो continue the process till the remainder is 0 process continue रखना है जब तक remainder 0 नहीं आए अगर remainder 0 आ गई तो तब उसका diviser देखलो समझ में आ गया अभी यहां पर question है one तो English division algorithm to find the hcf of अभी देखो आप देख सको यहां पर एक्जांपल है तो आपको यहां पर क्या करना है देखो यहां पर पहले आपको क्या देखा कौन सा बड़ा नंबर है तो 225 बड़ा है 225 greater than 135 अपि आपको क्या करना है 225 जो है उसको 135 से divide करना है तो आपको यहां पर 1 है वो कोशंट मिला और 90 remainder मिला 90 हमको क्या मिला remainder ओके तो यहां पर यह क्या है तो यह divisor into quotient है ओके divisor into quotient plus remainder ओके equal to c c means dividend ओके तो यह formula लगया है अभी यहां पर जो divisor है 1335 वो next में क्या बन जाएगा dividend बन जाएगा ओके equal to यह remainder है वो क्या बन जाएगा divisor बन जाएगा और बाद में आपको quotient find out करना है और remainder भी find out करना है यहां पर multiplication आएगा यहां पर multiplication आता है और plus remainder आता है divisor और quotient का multiplication अभी quotient remainder find out करना है तो आपको क्या करना है कि 135 वो dividend बन गया 90 divisor बन गया तो 91 बन जा 90 तो remainder क्या है यह 45 यह तो यहां पर quotient में 1 आता है तो आपको quotient में 1 लिखना है और remainder 45 लिखना है तो 19 बन जा 90 प्लस 45 यानि 135 आ गया तो इस प्रकार आप देख सकते हो यहां पर यह हुआ अभी भी remainder 0 नहीं हुआ अभी remainder 45 है तो आपको remainder 0 करना है तो फिर से यह 90 क्या बन जाएगा 90 आपको dividend बन जाएगा क्योंकि divisor में से dividend बन जाएगा तो आप देख सकते हो यहां पर dividend बन गया 45 है वो क्या बन गया डिवाइजर 45 डिवाइजर बन गया ओके division करके आपको two quotient आया यह quotient मिला है ओके वो remainder क्या मिला 0 remainder 0 मिला है अभी आपको remainder 0 आ गयी तब उसका diviser find out करना है तो diviser क्या था remainder 0 आ गया तो diviser 45 था आपको 45 है वो आपको gcd मिला gcd बोलो hcf बोलो कुछ भी बोल सकते हो तो आप यहां पर देख सकते हो 45 हमारा hcf मिला है यहाने की gcd मिला है इसी प्रकार आप देख सकते हो यहां पर यह दो नंबर दिये हुए उसमें से यह 38,220 बड़ा नंबर है तो वो क्या बन गया dividend और diviser क्या है 196 अभी dividend को diviser से divide करते हो तो quotient हमको मिला है 195 ओके 195 quotient मिला है हमको और remainder आपको 0 direct मिल गई है तो आपको जब remainder 0 मिल जाते है तब उसका diviser देखना है diviser 196 है तो यह 196 है ना वो hcf हुआ इसी प्रकार यहाँ पर देखो 3867 है और 255 है उसमें greater 867 है तो उसको dividend बनाया diviser 255 तो आपको क्या मिलता है quotient आपको 3 मिलता है और remainder 102 मिलता है अभी remainder 102 मिला है तो remainder diviser बन जाएगा और diviser है वो dividend बन जाता है वो 225 अभी quotient क्या मिला आपको 2 quotient मिला और 51 remainder मिली अभी आपको remainder 0 नहीं मिली तो आभी 102 है वो diviser divided बन जाता है remainder diviser बन जाता है और आपको यहाँ पर क्या मिलता है अभी quotient 2 मिला यह 2 है वो quotient है और 0 है वो remainder है तो रिमेंडर जीरो मिली और भी रिमेंडर जीरो मिल गई तब आपको क्या करना है उसका डिवाइजर देख रहा है यहां पर डिवाइजर क्या है 51 तो 51 डिवाइजर है तो वह 51 हमारा HCF हुआ तो इस तरह से आप HCF find out कर सकते हो युकलेश डिविजन अल्गोरिधम से यहां पर दूसरा एक्जामपल है यहां पर show that any positive or integer of the form of 6q plus 1, 6q plus 3 और 6q plus 5 अभी आप देख सकते हो कि यहां पर अगर 6 डिवाइजर ले यहां पर आपको 6 डिवाइजर लेना है तो यहां पर आप यह देखो यह जनरल form है जनरल form में जो 6 पर वो डिवाइजर है ओके और यह जो है वो डिवीडन है Q कोशंट है और आर रिमेंडर है तो आपको देखना है यहां पर कि अगर हम यहां पर देखो यहां पर कि 6 डिवाइजर है तो आपको रिमेंडर क्या हो सकती है 0 to 5 रिमेंडर 6 से लेस होगी और 0 से एक्वल और ग्रेटर होगी तो 0 भी आ जाएगा 1,2,3,4,5 6 नहीं आएगा 6 से लेस होगी तो यहां पर रिमेंडर की possibility यहां पर 0 to 5 है अगर 6 आता है तो 6 से डिवीजिबल हो जाए आएगा ओके तो फिल से रिमेंडर आपको 0 आ जाएगा अभी आपको यहां पर आपको यह देखना कि ओड होगा ओके ओड पो इंटिजर में 6 q प्लस 1 आएगा 6 q प्लस 3 आएगा और 6 q प्लस 5 आएगा वो कैसे देखो यहां पर फर्स्ट में देखो 6 q जब रिमेंडर 0 है ओ ओके तो रिमेंडर 0 कब आती है जब यहां पर 1 की value जो है वह यह रिमेंडर 0 आती है अब है अभी सोल करते हैं अभी देखो यहां पर 6 q आया है अभी 6 q को इस तरह से लिख सकते हैं इसका मतलब क्या है वो इवन नमबर होगा यानि कि 6Q जो है वो इवन पॉजिटिव इंटीजर होगा आपको ओड पॉजिटिव इंटीजर लेना इवन नहीं लेना अभी यहां पर 6Q प्लस 1 है तो इसमें से 2 को मन नहीं आता है तो यह ओड पॉजिटिव इंटीजर है अभी यहां पर इसमें देखो यहां पर 2 को मन आजाता है 6Q प्लस 2 में 2 को मन आएगा तो 3Q प्लस 1 आएगा यानि कि यहां पर इवन पॉजिटिव इंटीजर है बात में यहां पे अब देखो, यहां पे इस में देखो, टू को मन नहीं आता है तो जब E1 number होता है, E1 positive integer होता है, तब वो two का multiple होता है इस में देखो, 6Q plus 4 में two common आय railroad is तो three Q plus two आता है, तो two का multiple है यानि even positive integer जरें अभी यहां पर 6q plus 5 यह ओड है क्योंकि इसमें 2 common नहीं आता तो आपको यहां पर देखो यहां पर 0 1 2 3 4 और 5 यह सब remainder है यह 1 remainder 2 remainder 3 remainder 4 remainder 5 remainder तो उसमें से जब 1 remainder आती है और 3 remainder आती है और 5 remainder आती है जब 1 3 और 5 आता है तो और positive integer होता है अभी आपको यहां पर आपको देखना है कि अगर यहां पर देखो 6q plus 1 है अभी 6q plus 1 है उसको तो इसमें से 2 को इसमें देखो इसको इस तरह से भी लिख सकते हो 2 into 3q 6q को 2 into 3q निख सकते हो ओके समझ में आगे अभी अभी देखो 3q को हमने k assume कर दिया 3q को हमने k assume किया तो आप देखो कि 2k plus 1 हुआ तो अभी आप देख सकते हैं तो आपको क्या मिलेगा ओड मिलेगा यानि यह प्रू हो गया कि 6q plus 1 है वह ओड पोजिटिव इंटीजर है यह हमने अभी 6q plus 3 को हम स्प्लीट कर सकते हैं 2 plus 1 में 2 plus 1 हम स्प्लीट कर सकते हैं 2 plus 1 अभी देखो 6q plus 2 है उसमें से 2 common ले लिया तो हमको 2 bracket 3q plus 1 मिला पर plus 1 as it is जो हमने split किया था अभी यहां पे आपको 3q plus 1 को हम k2 assume करते हैं को कोई भी integers k2 तो आप देखो k2 जो है उसके multiply में 2 है यानि 2 k2 2 k2 है वो even number मिलेगा क्योंकि 2 का multiple है तो आपको यहां पे even number में अगर 1 add कर दो तो क्या मिलेगा odd number तो हमको 6q plus 3 भी आपको odd number मिला अभी 6q plus 5 तो इसको हम इस तरह से भी लेख सकते हैं 4 plus 1 ओके अभी अभी 4 इसके साथ 6q के साथ 6q plus 4 अभी इसमें से 2 को मन निकालो तो 2 2 bracket 3q plus 2 plus 1 अभी देखो यहां पे 3q plus 2 को k3 यहीं जीम कर दो तो आप 2k3 plus 1 अभी देखो यहां पे integer का 2 का multiple है वो के 2 से multiply हुआ है यानि वो even number होगा उसमें plus 1 add करो तो odd number मिलेगा यानि 6q plus 5 है वो code number है तो इस तरह से आप प्रूव कर सकते हो अभी यहां पे देखिए एक army है उसका 616 members है फी बिहाइंड the army band of the 36 members 32 members है in parade 32 member parade में है the two group are to march in the same number of column what is the maximum number in which they can march okay maximum number of column आपको maximum कितनी column रखने पड़ेगी एक army band में 32 members है यानि आपको maximum बोले यानि is common factor find out करना है तो 616 और 32 का is common factor Euclid's algorithm से find out करो तो आपको यहां पे 8 मिलता है यानि आपको maximum 8 column आप बना सकते हो मार्च में maximum 8 column बना सकते हो बाद में आप देख सकते हों यहां पे युक्लिश डिविजन लेम आप टू शो देट तो स्क्वेर अनि पोजिटिव इंटीजर इस आइधर ओप 3m 3m प्लस 1 और सम इंटीजर अभी कोई किसी का स्क्वेर है उसको 3m या 3m प्लस 1 में लिख सकते हैं इसा गुला है तो यहां पे आप डिवाइजर है वह आप 3 ले लिजिए तो यहां पे a प्लस 3q प्लस r होगा अभी यहां पे रिमेंडर क्या हो सकती है 0,1 और 2 अगर 0 होगी तो 3q आएगा अगर 1 होगी तो 3q प्लस 1 आएगा और 2 होगी तो 3q प्लस 2 आएगा यहां पे 3 कैसे है प्लस रिमेंडर हो सकती है 3 से लेस हो सकती है यहां पे 3q 3q उप्लस 1 और 2 2 अगर हम इसको स्क्यर करें Reg1 नहीं तो आपको 3m या 3m प्लस 1 में आपको लिखना है तो अह पहले स्क्यर करना है तो हमने स्क्यर कर दिया a स्क्यर अब देखो 0 remainder होगी तो 3Q के form में आएगा, 1 remainder होगी तो 3Q plus 1, 2 remainder होगी तो 3Q plus 2, 3 में से कोई भी एक case apply हो सकता है, कोई भी integer में, तो आप देखो, square in करो, तो आप सभी का square in किया, बीच में और लिखा है, और यानि ये नहीं होगा तो ये हो सकता है, और लिखा है यानि ये नहीं होगा तो ये भी हो सकता है, कोई भी case किसी में भी apply हो सकता है, डिपेंड अपोन नंबर्स वह 3 से डिवाइड होता है तो बाद में 0 रिमेंडर भी आ सकता है 1 रिमेंडर भी आ सकता है अभी अगर स्क्वेरिंग कर दिया बाद में यहाँ पे अधिया बाद में यहाん पर प्लस बीओ- Nashville का हो स्क्वेर की यहाँ पर बैमिल है 9 जवाहे के देखर आभीवाएगर आब यहाँ पर नाइन कैसे आएंक हैं ट्री की तो आ इसको इसको एका पर किया अबिस्धार है2 3 x 3 q square बाद में यहां पर देखो यहां पर आइडेंटिटी लगाई है a square plus 2ab plus b square ओके तो यह identity लगाई है a square plus 2ab plus b square इसी प्रकार यह ही identity इसमें लगाई है तो यह form मिल गया है ओके अभी आपको देखो यहां पर 3 to 3 9 यानि उसको हम इस तरह से लिख सकते हैं अब यह 3 q square को हमने m assume कर दिया इसको m assume करो तो 3m मिलेगा तो हमको यह एक प्रू हो गया बाद में देखो यहां पर इसमें से 3 comma निकाल दिया तो यह हमको मिला तो इसमें यह जो पार्ट है यह पार्ट इसको m assume कर दो m य प्रूख कर दिया अभी इसमें देखो इसमें 4 को split करो तो क्या एगा 3 प्लस 1 होगा ओके अभी 3 प्लस 1 होगा तो आपको 9 q square 12 q Plus 3 इसमें 3 कॉमन लेलो तो अथको क्या मिलेगा 4 को split कर दिया 3 three plus one अभी three common ले लो तो three common ले लिया तो क्या मिले गए यहाँ पे तो three q square plus four q plus one और यह bracket complete और यह जो plus one है वो as it is plus one यहाँ पे रखना है इस type का जो आप देख शक्ते हम यहाँ पर यह इस टाइप यहाँ पर आगया है अभी आपको क्या करना है कि यहाँ पर इसको यह जिम करो इसको एज़ियों करो एं तो क्या हैगा three m plus one यह जो ऑगया तो फिर से यहाँ पर three 3M प्लस वन वह गया तो इस प्रकार हमने यह तीनों केसे उसमें एक से में ऑल्ते में कोई बी positive integer प्लस वन में कोविजीटिव के सवाइन को धीक्युज़ को 3M लग सकते हैं यहां पे हमने स्क्वेयर को लख सकते हैं अभी यहां पर देखो इस सह मैं देखो इसमें आपको क्या है कि क्यूब dif lena ऐ अब को अभी देखो यही केसे इसमें ।दिवाइजर 3 ही लेना है वह याद रहना है कुन साव। यह पे आपको diviser 3 लेना है और एक्सम्म में यह से駍त हैं उसमें का इस ग्यूब SIneg1 EX यह हो गा अभी यहाँ पर 3 लेंगे तो यह 3 फोम मिलेंगे अभी 3 का Q करना है पहला केस ले ले लें उसका हमने Q किया है तो 3 का Q 27 और Q का Q Q Q ओके अभी देखो यहाँ पर 27 को 9 into 3 भी लिख सकते हो और आपको इस फोम में लाना है 3 केस को तो 9 x 3 भी लिख सकते हो, अभी आपको क्या करना है, कि 3 q, q भी है उसको a में एजियूम कर दो, तो 9m हो जाएगा, 9 multiply में है तो, तो यह first prove हो गया, हमने first prove कर दिया, second case में 3 q plus 1 होगा, 1 remainder हो तो, उसका अगर q करते हैं, तो a plus b whole q का identity लगाना है, a plus b whole q का identity क्या है, तो कि a q plus 3 a square b plus 3 a b square plus b q, तो इस तरह से होता है, तो यहाँ पर यह identity लगाना है, तो आपको यह मिलेगा, बाद में आपको इस में से 9 common ले लो, तो यहाँ पर 9 common ले लिया, तो इस type का मिला, okay, plus 1 as it is, okay, अभी देखो, इसको हम a में assume कर दें, तो क्या मिलेगा, 9 a plus 1, okay, 9 a plus 1 होगा, तो एक q क्यूब का 9 a plus 1 होगा, अभी देखो, यहाँ पर 3 q plus 2, यह तीसरा case है, जिसमें रिमिनल 2 है, यह last case, इसका हम q क्यूब करना है, वही identity लगानी है, 3 q plus cube में identity लगानी है, a plus b all cube की, तो इस type का form मिलता है, अभी इस में से, आपको क्या करना है, इतने में से 9 common ले लो, यहाँ पर 9 common ले लिया है, okay, 8 as it is रखना है, उसमें से 9 common नहीं लेना है, अभी इसको है नो वो a में जीम कर दो, तो 9m plus 8, 9m plus 8, समझ मैं क्या, यहाँ पर 9m plus 8 होगा, तो यह a cube याणि 9m plus 8, देखो यह तिसरा भी प्रूव हो गया, 9m plus 8, 9m plus 1 और 9m, ओके, थैंक यू फर वचिक मैं वीडियो, दोस्तो, अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगा हो तो मेरी चैनल जैमीन एज्यूकेशन को सब्सक्राइब कीजिए, और बेल आइकोन को दबाईए,